नमस्कार दोस्तों, वेलकम बेक टो माय यूटीब चैनल और दोस्तों, आज हम बात करेंगे product training की किसी भी direct selling के किसी भी company के अंदर उसका mean role जो हता है जो उसकी read की headdy जो हती है वो हता है उसकी product आज इस video के अंदर हम product training की बात करेंगे product की detail की बात करेंगे और मैं दोस्तों दावे के साथ कह सकता हूँ कि आज की इस ट्रेनिंग से Forever Living Product के जितने भी प्रोडक्स हैं Mostly जिनका हम इस्टेमाल करते हैं उसकी आपको एक Mastery हो जाएगी दोस्त तिस वीडियो को 100% Concentration से आपको देखना है क्योंकि इस वीडियो को देखने के बाद आप वाकिए ये बोलेंगे कि वास्ते में Forever Living Product के जो प्रोडक्स हैं उसके अंदर जान हैं और हम इसके अंदर बहुत अच्छा बिजनस कर सकते हैं क्योंकि दोस्तों जब प्रोडक्ट अच्छे होते हैं तब ही repeat orders आते हैं और जब प्रोडक्ट अच्छे हैं और हमें अगर अच्छी जानकारी नहीं है तो वो प्रोडक्ट हमारे लिए किसी भी काम के नहीं होते हैं और अगर हमारे पास एक अच्छी जानकारी होती हैं तो हम उसको अच्छे तरीके से promote कर सकते हैं हम उसका इस्तेमाल कर सकते हैं तो आज हम इसी वीडियो के अंदर उस product की पूरी detail के अंदर बात करेंगे कि उसके ingredients क्या है कि यूज कैसे किया जाता है कि इसको कैसे इस्तेमाल हमें करना है और उसको किस process के दौरा product को बनाया जाता है तो इस वीडियो को बिना स्किप करें आपको लाश तक जरूर देख रहे हैं और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करना जो भी अच्छी चीज लगे उसका कमेंट आप जरूर करना और दोस्तों हमेशा मेरे चैनल पे आपको maximum knowledgeable वीडियो मिलती हैं इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और बेल आइकन को प्रेश जरूर कर लेना और मेरे इंस्टाग्राम पेज को आप जरूर फॉलो करें क्योंकि वहाँ पे आपको बहुत सारी motivational shorts मिलती है motivational codes आप वहाँ से देख सकते हैं और अपनी life के अंदर एक motivation भरा जीवन जी सकते हैं तो चलिए इस वीडियो के सुरुवात करते हैं दोस्तों मेरा नाम पुनमून्ड है और मैं forever living product के अंदर एक बहतरी लेबल, manager लेबल पे काम कर रहा हूं दोस्तों चलिए इस वीडियो के सुरुवात करते हैं तो अभी हम product training के अंदर इन तीन subject को cover करने वाले हैं health care, personal care, nutrition supplement और इसमें हमें लगबग लगबग 30 minute तक का patience रखना है और मैं दावे के साथ कह सकता हूं दोस्तों ये training आपको बहुत फाइदा करने वाली है forever की जो actual जो शुरुवात हुई थी वो एक किसी plant के साथ सुरुवात हुई एक कुदरती पोदे के साथ सुरुवात हुई थी और जिस पोदे का नाम दोस्तों हम अपनी भासा में गवारपठा बोलती हैं लेकिन English में इसको aloe vera बोला जाता है इस plant के साथ में forever living product का जनम हुआ था दोस्तों इस plant पे दुनिया भर ने बहुत सारे research करी हैं और forever ने 1970 से लेके continuously 1978 तक research करने के बाद forever living product का जनम हुआ था दोस्तों और एक बहतरीन quality को maintain करे हुए हैं और इसलिए हम aloe vera में बाद सा company हैं दोस्तों इसलिए हमें forever living product को the aloe vera का tag line मिला हुए है पूरी दुनिया में हमसे बड़ा aloe vera में कोई नहीं है और इसी के साथ हम honey के भी दुनिया के 75% market cover करते हैं तो चलिए हम थोड़ी सी profile को जानके product की तरफ बढ़ते हैं product के दम पे दोस्तों बिना किसी विज्ञापन के product के दम पे पूरी दुनिया में 168 country के अंदर जाना एक बहुत बड़ी बात होती है दोस्तों कोई paper media, paper या media कोई भी advertisement नहीं फिर भी quality के दम पे पूरी दुनिया में जाना और इसी के साथ में एक record कायम कर रख है forever ने कि अब तक जिस देश में गए हैं वहाँ से हमारा store बंद नहीं वा यह है manufacturing facilities जहां पे totally forever living product का जो production होता है वो vertically integration के माधियम से होता है यानि कि totally जो काम होता है forever का वो खुद करती है 3rd mediator involved नहीं है यह तना बड़ा manufacturing units है कि अगर कोई व्यक्ति देखने के लिए भी जाए तो लगबग तीन महीने लग जाते हैं उसको देखने के लिए दोस्तों क्यों forever living products की हम बात कर रहे हैं क्यों reason क्या है लोगों क्यों use करेंगे लोग हम थोड़ा से सेनेरियों पे नजर डालती हैं कुछ common disease की बात करते हैं जो humanity को day by day कमजोर करती जा रही है क्या reason है दोस्तों कौन सी है वो disease diabetes की अगर अपने बात करें तो 75 million percent इंडिया के अंदर हो चुकी है हर छटे व्यक्ति को diabetes हो चुकी है और मैं नहीं बोल रहा हूं यह research बोल रही है दोस्तों और अगर अपने बात करें heart disease की 54.5 million percent इंडिया के अंदर अब तक हो चुकी है हर हो थे व्यक्ति की जो death हो रही है उसमें एक heart attack की वजह है और arthritis की तो बात ही छोड़िए 180 million percent इंडिया के अंदर है हर पांच में व्यक्ति के गुठनों में problem है अब सोचिए इतनी बड़ी तदाद अगर अपने बात करें तो हर पडोसी के या तो सीने में दर्द है या समझ आ चुका है कि जब ये एक बार बिमारिया हो जाती है तो इनका नाम दिया जाता है incurable disease जिनको हिंदी में बोलते हैं ऐसाध्य रोग जिसका कोई साधन नहीं है जिसका कोई इलाज नहीं है दुनिया के किसी hospital के अंदर अब तक एक भी patient का इलाज नहीं हुआ है इन तीन disease का वो जश्ट एक temporary हो सकता है लेकिन permanent कोई ऐसा बंदा नहीं है जो ठीक हो चुक है जो permanent इस बीमारी से ग्रिसत होने के बाद ठीक हुआ हो क्योंकि hospital खुद कहते हैं कि हम जब लंबे समय तक हमारे भोजन के अंदर nutrition की कमी रहती है तो ही वो एक बीमारी का रूप लेती है और मैं आज इस वीडियो के अंदरे से कोई चर्चानी करूँगा कि हमारे product दवाई है और कोई बीमार ठीक हो जाएगा मैं जस्ट वो बात करूँगा कि हमें खुराक क्या खाने चाहिए दोस्तों एक बहुत अच्छी line है prevention is better than cure अगर आप से पूछे कि बीमारी होने के बा एक बहुत अच्छी line हो रहा है जो golden line जिसको मैं बोलता हूँ यह कहते हैं बहुत बड़े scientist का court है वो कहते हैं कि अगर आपकी खुराक अच्छी है तो आपको दवाई लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी और दोस्तों अगर खुराक अच्छी नहीं है तो दुनिया की कोई भी दवाई आपकी बोडी पे काम नहीं करेगी तो मेटर क्या है रोल क्या है सारा रोल है खुराक का सारा रोल है डाइट का तो आज हम खुराक की ही बात करेंगे दोस्तों यह दोनों खुराक की है फॉरेवर लिविंग प्रोडेक्ट वर्ल्ड की सबसे बड़ी कमपनी है एलो वेरा में और सहद में दुनिया में सबसे बड़ा नाम है सहद और एलो वेरा में एलो वेरा की पूरी दुनिया की मार्केट की बात करें तो 85% मार्केट फॉरेवर के पास है और सहद की बात करें तो 75% पूरी दुनिया में हनी के अंदर फॉरेवर है एलोवेरा की जैसे बात आती है ना तो हमारे दिमाग में बहुत सारे क्योसंस आती है हम सोचते हैं अच्छा एलोवेरा एलोवेरा तो मेरे गमले में लगा या मेरे खेत में लगा उसको काटके ताजा खा लेंगे या मेरे घर के बाहर एक पडोसी हैं वहां पे ऐलो वेरा का जूस निकालती हैं उसका ताजा जूस पिऊंगा दोस्तो ऐलो वेरा के थोड़ी सी रिसर्च के बारे में बता देता हूँ ऐलो वेरा में ओल ओवर फॉर हंड्रेड वराइटीज होती है चार सो प्रकार के एलो वेरा होते हैं जिसमें तीन सो पिच्छा सी परजाती जिसमें हियूमन वोड़ी को कोई फाइदा या नुकसान नहीं पहुंचाता है यानि कि घास के समाने खाए ना खाए कोई फरक नहीं पड़ता लेकिन ग्यारा परजाती पोईजनस होती है यानि कि इनी में से इनी के सकल के ग्यारा पोदे ऐसे होती हैं जो जहर का काम करते हैं यानि कि उसमें लेटक्स की मत्रा बहुत जादा होती है और वो खतरनाक होते हैं जिसमें चार या पांच पर जाती, चार समय से चार या पांच पर जाती, जिसमें 80 से लेके 100% medicinal properties यानि कि और सद्ध्य गुण पाए जाते हैं। लेकिन जो Forever Living Product पर जाती इस्तिमाल करती हैं, उसका नाम है Allobarbidensis Miller, जिसमें 100% medicinal properties हैं। और सद्ध्य गुण हैं, internally और externally दोनों रूप में काम करता हैं। क्यों? क्योंकि Forever Living Product ने इसकी Research करी थी। और इसका नाम इसी वज़े से ये पड़ा है, क्योंकि Barbados एक टापू है वहाँ पे इसकी Research करी थी। एलो इस प्लांट का नाम है, मिलरू सैंटिस्ट का नाम है, और ये Research Forever Living Product की है। एलो वेरा के बहुत सारे टाइप होते हैं। एलो वेरा आपने थोड़ा सा जाना कि क्यों हमें घर का एलो वेरा या कहीं खेट का एलो वेरा क्यों नहीं खाना चींकि क्योंकि हमें नहीं पता कि किस क्वालिटी का है। लेकिन फाइनली हम बात करेंगे एलो वेरा क्यों यूज करें। कोई भी एलो वेरा क्यों यूज करें। वाइ। तो इसकी जानकारी के लिए थोड़ा सा structure समझना पड़ेगा बोड़ी का। हम कौन हैं वाट आर वी मैड ओफ हम किस चीज के बने वे हैं। तो थोड़ा सा जानते हैं बोड़ी का साइकल जानते हैं। दोस्तों इंसान का सबसे छुटा अंग जो हता है वो हता है cell उसके बाद T-C, T-C के बाद organs, system और पूरी body यानि कि हमारी body का एक chain system है यानि कि अगर अपने बात करें we are cell हमें एक cell है दोस्तों हवा, पानी और भोजन अब आप सोचिए think about कि ये तीन चीजे कैसी मिल रही है हवा कैसी है polluted, पानी कैसा है जहरीला या fluoride की मात्रब हो जादा है या tedious जादा है या कम है और भोजन की तो बात ही छोड़िए यहाँ पे तो इतना pesticide घुश चुक है कि अगले 40 साल तक भी बंद कर देंगे तो भी इसका असर अगली 40 साल तक और रहता है pesticide का असर यानि कि तीनों चीजे जो हमारे पेट में जाती है वो तीनों चीजे जहरेली हो चुकी है और यह तीनों चीजों का जो टॉक्सिन बनता है वो हमारे पेट के अंदर जाता है हमारे small intestine जो भोजन को पचाने वाली नली होती है पाचन तंतर जो होता है उसके अंदर जब जाता है तो यह गंदगी वहाँ पे जाके जमा हो जाती है और वो ही बिमारी का रूप लेती है हमारे doctor और हमारे scientist एक ही बात कहते हैं कि 90% बिमारीों का जो जनम होता है वो हमारे पेट से होता है क्यूं? क्यूंकि उसके अंदर toxin होता है और वो हमारे बोजन को पचने नहीं देता इसकी वज़े से वो बोजन सड़ जाता है तो nutrition नहीं मिलता है और गंदगी ज़्यादा फेल जाती है वो ही एक बिमारी का रूप लेती है यानि कि toxin की मातरा बढ़ जाती है तो बिमारी निश्चित रूप से होगी ही होगी थोड़ा सा structure समझते है हमारी intestine का हमारी आंत का जो हमारी internal body के अंदर जो 21 से लगे 27 पिट के लंबी जो आंत होती है उसके अंदर willize होती है विलाइज के medium से बोजन पसता है और दोस्तो यकीन के साथ कह सकता हूँ जिस इनसान के chest से पेट बाहर आ चुका है या तो वो बिमार हो चुका है दवाई ले रहा है या future का निश्चित रूप से वो बिमार बनने वाला है जिनका भी पेट बाहर आ चुका है क्योंकि इस पेट के अंदर toxic ज़ादा है और वो ही toxin बिमार कर देगा दोस्तो हमारी जो आंत होती है एक जनम ते बच्चे की इस परकार से होती है आप देख रहे हैं एक दिन के बच्चे की इस परकार से आंत होती जिसमें कोई गंदगी नहीं होती है वो जो भी खा रहे तुरंत पच जाता है इसलिए वो सुबह मॉर्निंग में 4-5 बज़े ही उठ जाता है उठते ही वो खेलने लग जाते है उसको कोई एनर्जी की जरूरत नहीं रहती है और हम जैसे उठते हैं तब तक आंख नहीं खुलती जब तक चाई की एक प्याले नहीं पीलेंगे क्यों? क्योंकि हमारी बोडी के अंदर वो नूट्रिशन बचाई नहीं जो एनर्जी देश के और जैसी वो बच्चा बड़ा होता है हवा पानी भोजन लेना सुरू करता है तो हमारी उस बच्चे के आंथ के अंदर ये गंदगी जाना सुरू हो जाता है एक डोक्टर एक रिसर्च में बताते हैं कि डेर्ड किलो से ज़्यादा टॉक्सिन इस आंथ के अंदर 20-25 साल की एज में मिल जाता है और ये टॉक्सिन इतना जिद्दी होता है कि सर्जिकल ब्लेड से भी आप ठाएंगे तो भी नहीं अठेगा इतना जिद्दी होता है इसलिए इस टॉक्सिन को रीमूव करने के लिए अब तक कोई दवाई अवेलेबल नहीं है सिवाल लिगनिन और सेपनिन की एक कुदर्ती प्लांट है जिसका नाम है ऐलोवेरा जो किसी कमपनी ने नहीं बलकि कुदर्त ने बनाया है उसके अंदर दो तत्वे पाए जाते हैं जिसका नाम है लिगनिन और सेपनिन लिगनिन का काम होता है डीपली पिनिट्रेट करना यानि कि बॉड़ी के अंदर उस टॉक्सिन के अंदर पिनिट्रेशन करता है उसको फुलाने का काम करता है सेपनिन एक सोपी पतारत होता है जिसको फुला के बाहर करता है इसलिए ऐलोवेरा में बोला जाता है कि अगर आप ज़्यादा पानी नहीं पियेंगे अब चलते हैं उन प्रोड़क्स की तरफ ये दोस्तो तीन प्रोड़ेक्ट है जो आपकी फेमिली में घर के छोटे बच्चे से लेके बुजुरुग तक ये तीन ऐसी बोटल है हो सकता है इन बोटल्स का आप समझ के इस्तेमाल करके आप अपनी फेमिली को हमेशा फिट रख सकते हैं हेल्दी रख सकते हैं दोस्तो सबसे पहला नमबर आता है हमारे प्रिंसिपल प्रोड़ेक्ट ड्राइविंग प्रोड़ेक्ट फॉरेवर की ड्राइविंग प्रोड़ेक्ट है दोस्तो ये पीली बॉटल इससे शुरुबात करते हैं दोस्तो फॉरवर का ऐलो वेरा जिसका प्रिंसिफल इंग्रिटियंट है दोस्तो 99.7 परतिशत प्योर ऐलो वेरा की इनर लीफ होती है दुनिया की पहली बॉटल है जिसमें किसी भी प्रकार का प्रिजरवेटिव मिक्समी और यह आपके healthy digestion system को support करता है यह आपके digestion system को clean करता है और साथ में आपको healthy immune system भी promote करता है दोस्तो यह आपकी nutrition absorption power को बढ़ाता है और आपकी complete cleansing करता है और इसी के साथ में दोस्तो इसमें 12 के 12 vitamins है 18 amino acids है 20 minerals है 15 nutrients है 200 micronutrients है दोस्तो और एक बहुत अच्छा good detoxifier है और ये बाते मेरे कहने से नहीं ये दुनिया में proof हो चुकी है सबसे पहला international alocon science सी approved हो चुके है जिसमें परमानित हो चुके है कि दुनिया के सबसे best alover है और दूसरा है कि इसमें किसी भी प्रकार का side effect नहीं हो सकता है cocer rating approved है और तीसरा am halal certified है यानि कि कोई color कोई alcohol वगेरा कुछ नहीं मिला जो कुदरत ने दिये वो agitages bottle के अंदर है इसको use कैसे करने हैं दोस्तों use करने का बड़ा simple तरीक है वैसे इसको कभी भी नहीं आ जा सकते है और इसकी actual dose 240 हैमन होती है लेकिन अगर हम बोल देंगे कि कभी भी ले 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 ना तो इंडिया में वेसे लोग रहते हैं कि वो कभी नहीं लेंगे तो इसका एक measurement बनाया गया है कि आप morning में खाली पेट 50 गराम लीजिए और 30 मिनट तक कुछ ना खाईए उसके बाद आप गरम पानी का इस्तेमाल करिए आपकी body अच्छी तरीके से detoxification होना सुरू हो जाती है यानि कि आपको उठते ही खाली पेट 50 गराम काच की गिलास में डालना है क्योंकि दूसरी गिलास में क्योंकि एलो बेरा के absorption पावर ज़ादा होती है तो आप दूसरी काच की गिलास में ही इसके इस्तामाल करें तीस मिनट के बाद आपको गरम पानी पीना है और दिन बर में ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीना है अगर आपने पानी नहीं पिया तो ये फाइदा नहीं करेगा Evening में आपको खाना खाने के बाद में लेना है यानि कि आद्धे गंटे के बाद इसको लेके और फिर उपर से पाने पेके आपको सो जाना है तो इस परकार से अगर लेंगे तो ज्यादा बेटर आपको रिजल्ट देगा अगला है दोस्तो Forever का Alloberry Nectar well research product है दोस्तों ये unique product है और उसका advanced version है ये उसका updated version है क्योंकि इसके अंदर aloe vera के साथ में कुछ ऐसी और चीज़े add करी हुई है जो especially महिलाओं के लिए बहुत अच्छा है यानि कि अगर महिलाओं के लिए अगर दिया जाए तो ये और भी अच्छा है वैसे तो इसको कोई भी ले सकता है लेकिन इसके अंदर crane berry और apple extract डाला जाता है जो महिलाओं के कुछ अंदरूनी problems के लिए काफी फाइदे मंद होता है दोस्तों यानि कि इसके अंदर aloe vera के साथ crane berry और apple का extract डाला जाता है जिसकी वज़े से ये और ज्यादा advance working करता है इसके अंदर दोस्तों 90% aloe vera है जो भी aloe vera की working है वो सारी करेगा ही करेगा इसमें भी कोई preservative नहीं है ये भी आपके healthy digestion system को promote करता है ये भी आपके immune system के लिए बहुत अच्छा है और इसके अंदर आपको urinary track समदित जो problem होती है उसके लिए भी फाइदा करता है क्योंकि crane berry आपके urinary health को ठीक रखने में मदद करता है और दोस्तों ये kidney के लिए बहुत अच्छा product है ये अपके liver के लिए बहुत अच्छा product है और इसके अंदर एक खास प्रकार का तत्वे हैं जिसमें polysacuridesmen है नोधन है जो आपकी किसी भी अंदरूनी महिलाओं के किसी अंदरूनी problem के लिए बहुत अच्छा working करता है इसके अंदर vitamin C का rich source होता है kidney detoxifier है, liver detoxifier है super antioxidant है दोस्तों इसको इस्तेमाल करने का सेम वही तरीका है जो एलो बेराक है खाली पेट सुबे 50 gram शाम को खाना खाने के बाद फिर 50 gram और अब दोस्तों थोड़ा सा घंबीर होके मैं इस slide को आपको बताऊंगा हमारे घर पे जो बच्चे हैं सबसे ज़्यादा ख्याल उसका रखना जरूरी है क्योंकि उनको growing age होती है उनके हर एक parts growing age के अंदर होते है उनकी body को raw material चाहिए और raw material अच्छी खुराक का चाहिए आज की rate में चोटे-चोटे बच्चों को problems हो रही है चोटे-चोटे बच्चों को कबज की problem हो रही है आँखों की problem हो रही है eyesight weeks हो रहे है उनकी यादास्त नहीं लग पारी है उनकी concentration नहीं लग पाता है इन सबका reason एक है दोस्तों कि उनकी body के अंदर nutrition की कमी आ चुकी है और उपर से कुछ bad food habits जो junk food होते हैं कुरकुरे होते हैं टौफिया होते हैं ये तुरंत प्रवाव से अपने बच्चों को बंद कर दें क्योंकि ये बहुत खतरनाक होती है और दोस्तों इसी के साथ में अगर complete बच्चे के लिए डाइट चाहिए तो alo bits and pitches आप दीजिए उनको 84.5 aloe vera है जो जितनी भी aloe vera की working आप उसारी करेगा लेकिन इसके अंदर बच्चों के लिए especially तूप से पकेवे आडू का extract डाला जाता है जो बच्चे की आंखों के लिए brain के लिए यादस्त के लिए उनका concentration लग जाने के लिए इनके लिए बहुत अच्छा फाइदा करता है दोस्तों क्योंकि इस product को देने के बाद आप जमीन आस्मान का फरक अपने बच्चे के साथ देख पाएंगे दोस्तों ये भी इन तीनों certification से certified है यानि की proof हो चुके हैं कि इसमें किसी भी परकार का side effect नहीं आपके बच्चे के लिए इसको भी उसी तरीके से आपको इस्तेमाल करने है यानि की छोटे बच्चे को भी आप 50 गराम दे सकते हैं सुबह मॉर्निंग में और स्याम को खाना काने के बाद और उनको भी ज़्यादा सी ज़्यादा पानी पीना में इसमाल रिखमन करें और इतना test ही हैं कि बच्चा अपना ले लेगा क्योंकि test बहुत अच्छा इसका अब बात करें दोस्तों भी प्रोडख्स की अगर 10 पूद्ध के बात करें तो सबसे पहला दुनिया में इकलोती कम्पनी है जो 100% बी हनी तयार करती है नैचुरल हनी तयार करती है आपको पता होगा CBSE के एक लिबोरिटरी के अंदर जान चुई थी और IBM 17 न्यूज के अंदर एक बताया गया था कि 12 में से 11 हनी कम्पनी के अंदर केमिकल की मात्र यानि की टेटरसाइकल इनकी मात्रा बहुत जादा बताई गई थी इकलोता Forever Living Product कहानी है जिसमें किसी भी परकार का कोई भी मिलाउट नहीं है और इसको एक दिन का बच्चा भी इस्तेमाल कर सकता है और ये complete आपके लंग्स के हेल्थ के लिए बहुत अच्छ है आपके complete आपकी बाड़ी के लिए यानि कि आपके पेर के नाखून से लेके सर के बाल तक हनी आपका बहुत अच्छा फाइदा करते हैं यानि कि लंग्स के लिए तो हैं हमारे जो एर फिल्टर होते हैं हमारे जो फेफड़े होते हैं उसकी complete एक डाइट होती है हनी अगर भुजूरों को की बात करें दोस्तों तो हमारे भुजूरों के लिए जाए तो अमरत के समान होते हैं और शाम को अगर आप दूद के साथ लेते हैं तो भी आपकी अमरत के समान होते हैं दोस्तों अब बात करेंगे दोस्तों रोयल जेली के बारे में रोयल जेली प्राउड के साथ कह सकते हैं हम फोरेवर लिविंग प्रोडेक्ट के अंदर क्योंकि रोयल जेली एक ऐसा प्रोडेक्ट है जो आस तक दुनिया वे कोई नहीं बना सका रोयल जेली एक ऐसा फूड है जो राजा माराजाओं के लिए एक रिजर्व फूड होता था यानि कि राजा माराजाओं के जीवनी जब पढ़ेंगे तो आपको पता लगेगा कि रोयल जेली यानि कि दूद या सहथ जिसको बोलते हैं वो राजा माराजाओं के लिए स्पैस में नहीं पेक कराया सिवाए फॉरेवर की और वो भी नैचुरल तरीके से कोई पेक नहीं कर पा है हम प्राउड के साथ कह सकते हैं फॉरेवर लिविंग प्रोड़क के एक इंडिपेंड डिस्ट्रिबूटर एक एव्यो होने के नाते हमें ये प्रोड़क्ट मिल रहा है जो अपने आप में एक चमत कारिक प्रोड़क्ट है दोस्तों क्योंकि ये रानी मदुमख्यी वरकर मदुमख्यी और क्वीन मदुमख्यी ये तीन परकार की मदुमख्या होती हैं जिसमें आकार का और एज का बहुत ज्यादा डिफरेंस होता है यानि कि माना जाता है कि अगर क देली को खाके रानी मदुमखी तीन हजार अंडे देती है डेली और इसी लिए इसको फर्टेलिटी के लिए बहुत अच्छा प्रोडेक्ट माना जाते हैं दोस्तों यह हमारी बॉड़ी को बहुत अच्छे से मेंटीन करने का काम करते हैं यानि कि अगर कुछ मेजर बेनिफि और आपके बालों के लिए और आंखों के लिए यह बहुत अच्छा प्रोडेक्ट है दोस्तों और आपकी स्किन के लिए भी बहुत अच्छा प्रोडेक्ट है और इसको कैसे लेना होता है यह दोस्तों आपकी टमी के नीचे रखके आपकी लार के साथ जब जाता है तो यह बहुत फाइदा करता है अब बात करेंगे दोस्तों nutrition की nutrition में सबसे पहला product आता है Arctic C, Dr. John Diver जो father of omega 3 माना जाता है जिनको father बोला जाता है omega 3 का, जिनके research करन के जनम दाता है उन्होंने एक research करी Arctic C region के अंदर Arctic C region एक ठंडे पानी का समुंदर है minus 50 degree temperature का बरफिला पानी है वहाँ उन्होंने एक अजीब वाक्य देखा कि वहाँ के इड़ दिड़ जितने भी लोग रहते हैं उनकी lifestyle यतनी अच्छी नहीं थी वो मदिरा पान करते थी उनकी बहुत सारी ऐसी इसी lifestyle थी फिर भी कभी उन्होंने एक case भी heart attack का नहीं देखा तब उन्होंने रिसर्च करी कि यसी क्या वज़े हो सकते हैं क्यों heart attack नहीं होते हैं पर तो वहाँ से पता लगा कि वो लोग एक मचली का तेल लेती हैं जिस मचली का नाम होता है salmon और वो salmon इस समुंदर के अंदर रहते थी minus 50 degree temperature के पानी के अंदर भी उसको पसी ना आता था और उसी के oil का इस्तेमाल करते हैं इसलिए उनको cardiovascular system से कोई problem नहीं होती है और इसी चीज़ के रिसर्च करके forever living product के लिए endorse किया था forever living product का arctic c यानि कि omega 3 dr. john diver जो भी एक noble prize विजेता है यानि कि इसके अंदर super omega 3 होता है omega 6 होता है omega 9 होता है fatty acid EPA और DHA का combination होता है market में बहुत सारे आपको omega 3 मिलती है लेकिन EPA और DHA का combination यानि कि एक दिन का बच्चा भी इसको ले सकता है pregnant महिलाई भी इसको ले सकती है और इसके अंदर कुछ major benefits की बात करें तो यह enhance करता है आपके cellular health को enhancement करता है यानि कि आपकी memory के लिए बहुत अच्छा होता है यापके brain के लिए आँखों के लिए आपके heart के लिए आपके blood vessels के लिए lungs के लिए joint के लिए skin के लिए यानि कि totally आपकी पूरी body को repair करने का यानि कि उसको maintain करने में फाइदा करता है क्योंकि इसके अंदर दोस्तों आपको एक सबसे अच्छी चीज और होती है कि यह आपके mood को अच्छा रखने में भी मदद करता है क्योंकि यह आपकी complete blood circulation इसके अंदर अगर और अपने बात करें यह totally cardiovascular system की health को maintain करने का काम करता है blood circulation को ठीक करने का काम करता है यह आँखों की health के लिए बहुत अच्छा cancer से बचाने वाला product है दोस्तों और यह जिनको नीद अच्छी नहीं आती है उनके लिए बहुत अच्छा product है यानि कि इस सारे product दवाईया नहीं है इक खुराक है और इसको हमें एक खुराक के रूप में ही लेनी चाहिए क्योंकि हम doctor नहीं है हमारे पास कोई दवाई नहीं है इसका use कैसे करना है दोस्तो इसके अंदर oil होता है और oil हमेसा बोजन के बीच में लिये जाता है और इसको अगर बात करें तो जब भी आप खाना खाएं तो खाने के बीच में दो कैपसूल आप ले सकते हैं या एक कैपसूल ले सकते हैं यह आपके रोग परतिरोदिक सम्ता को ठीक रखने में मदद करता है उसकी complete एक diet है आपका रोग परतिरोदिक सम्ता ही आपके immune power ही वो system है जो आपको बिमारियों से बचाता है वो जो virus से बचाता है इसकी complete health के लिए यह immune blend बनाया जाता है दोस्तों जो आपके immunity system को healthy करने का काम करता है अगला प्रोटेक्ट है दोस्तों forever c plus यह इतना natural तरीके से बनाया गया है दोस्तों आज आप सब को पता है कि हमें vitamin c खाना बहुत ज़्यदा जरूरी है और vitamin c एक ऐसा nutrition होता है जो हमारी body produce नहीं करती है और इसके अंदर भी एक problem है कि vitamin c हमारी body के अंदर 4 गंटे चे जएधा रुकता ही नहीं है इसलिए हमें extra form के अंदर regular basis में खाना पड़ता है दोस्तों और यह water soluble vitamin c होता है और forever living product ने बहुत सारी research करने के बाद आमले का extract डालके vitamin c को naturally तरीके साथ तैयार किया गया इसके अगर आप रोज इस्तिमाल करते है तो आपकी complete body के लिए बहुत अच्छा है यह free radical से लडने का काम करते है इसके अंदर antioxidant होते है दोस्तों यानि कि vitamin c की एक tablet भी आप खाएंगे आपको पता लगेगा कि वास्ता में natural है अब दोस्तों बात करते last product पे personal care की personal care में सबसे पहला product आता है दोस्तों और एलो जोजोबा जोजोबा सेंपू की अगर अपने बात करें दोस्तों आज 90% महिलाओं के अंदर hair fall की problem है reason क्या है क्योंकि उसके अंदर sodium, laurel, sulfate की मात्रा होती है और उसके अंदर ऐसे chemicals की मात्रा होती है जिसका कलप ना नहीं कर सकती दोस्तों यानि कि वो आपकी skill जो आपके skill की skin होती है उसको block कर देता है और उससे बाल जटने शुरू हो जाते है forever living product ने natural ingredients के लिए बहुत अच्छा फाइदे मन्द होता है और इसके अंदर rose hip oil होता है जो आपके बालों की volume की increase करने में बहुत मदद करता है और इसके benefit क्या है दोस्तों ये मैं नहीं कहूंगा कि आप जैसे लेना सुरू करेगा आपके hair fall की problem ठीक हो जाएगे लेकिन मैं इतना जरूर बोलूँगा कि आपके जैसे आप इस्तेमल करना सुरू करेगा आप with confident ये हो सकते है कि आज से आपने अपने बालों को पॉसंद देना सुरू कर दिया और आज से आपने अपने बालों के लिए रिपेरिंग चालू कर दी और इससी तुरूप से आपको ये बहुत अच्छा result आपको देगा इससे अगला product है दोस्तो forever yellow lips अभी सर्दियां आ रही है आपको पता है कि सर्दियों के अंदर lips फटने की बहुत ज़्यादा problems होती है और market के अंदर इसको ध्यान से समझना दोस्तों हमारी body के अंदर सबसे sensitive skin होती है हमारी lips पूरी body के अंदर जहां भी skin होती है उसके उपर एक protective layer होती है epidermis की जिसको हम touch कर सकते हैं जिसको dead skin बोला जाता है लेकिन only हमारी lips ही है ही ऐसी होती है जिसमें protective layers नहीं होती है और वो धूल, मिट्टी, dust बहुत सारी चीज़े सहन करती है और वो हमारी directly हमारी skin के अंदर जाती इसको उनको बहुत ज़्यादा नुकसान कर सकती है लेकिन market के अंदर जितने भी lip guards की product आते हैं जितने भी lip guards होते हैं lips के लिए products आती है यानि कि हम जैसे लेते हैं उसके अंदर petroleum jelly होते है petroleum jelly क्या होता है ये chicken देने का काम करता है यानि कि grease के समान होता है और साथ तरीके से लिखा हो है petroleum jelly petroleum jelly पेट्रोल से निकलने वाली दूसरी एक चीज होती है grease की हित्र है जो आपको नमी बनाए रखती है यानि कि moisturize बनाए रखती है सिर्फ moisturizing के लिए petroleum jelly का इस्तेमाल करते है और वो आपकी skin के बहुत ज़्यादा नुकसान देए होता है forever living product के जो yellow leaves होता है यानि कि lip guard जो होता है इसके अंदर ingredients देखे आप इसके अंदर yellow barbant is leaf extracted है इसमें जो जो बाद seed oil होता है bees wax होता है यानि कि आपकी skin को फाइदा भी करेगा और skin की protection भी करेगा और इसको सरदियों में गर्मियों में हमेशा यूज़ करना चाहिए और सबसे favorite product जिसने ये लिया है उसने कभी नहीं छोड़ा ये मैं दावे के साथ के सकता हूँ क्योंकि ये product ही ऐसा है जिसने भी एक बार लिया है वो इसका ही होके रह जाता है Reader Digest ने 1999 में के अंदर outstanding brand का performance का award दिया था और ये एक ऐसा toothpaste है जिसके बारे में जो FVU है उसको मैं ज्यादा बताने की जरूरत नहीं है क्योंकि उनको पता है ये सुपरमेन है यानि कि बहुत सारे ऐसे chemicals होते जिस की वज़े से हमारे सकी गट जाती है क्या करते है उसको हील करने का मदद करते है कुछ समय के बाद जिनके दान्द हिलते है वो खुद बोलते हैं कि हमारे धांद हिलने बंद हो गई क्योंकि इसके अंदर ऐलोवेरा होटा है ऐलोवेरा की हिलिंग प्रॉसेश recursos बहुत अच्छी होती है इसके अंदर दोस्तों भी प्रप्लिस होती है दोस्तों एक्ट्वल नहाने का साबुन है आपने मार्केट में बहुत सारे साबुन देखे होंगे जिसमें लिखा होता है टॉयलेट सॉप और यह नहाने का साबुन है दोस्तों फेसेंड बॉड़ी सॉप है जो इंग्रीडिन के अपने बात करें तो इसमें एवोकाडो बट